बन गया हमारा हंड्रेड ओम। हंड्रेड ओम के हमारे ये रेजिस्टेंस बन गए। फिर उसके बाद देखते हैं हमारे ये वाले, ये आप देख रहे हैं ऑरेंज ऑरेंज रेड है हमारा ये, तो लिख लेते हैं पहले ऑरेंज ऑरेंज रेड, ठीक है। अब इसके कलर कोड निकालते हैं। ऑरेंज है हमारा तीसरे नंबर पे, तीन लिख लेते हैं। फिर ऑरेंज है हमारा दूसरा, ये तीसरे नंबर पे ही है, ये लिख लेंगे। तीसरा है हमारा रेड। हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका एक नई वीडियो में। दोस्तों आज की वीडियो repairing पे नहीं है, बल्कि repairing करने के लिए क्या हमारे लिए ज़रूरी है उस पे है। दोस्तों कोई भी repairing हम बिना कंपोनेंट की नॉलेज के नहीं कर सकते। सबसे पहले हमें कंपोनेंट की नॉलेज का होना बहुत ज़रूरी है, उसके बाद ही हम कोई repairing प्रॉपर कर पाएंगे। तो आज की जो वीडियो है इसमें क्या है कि आज रेजिस्टेंस की बात करते हैं। मैंने थोड़ा थोड़ा आप लोगों को बता रखा है, तो आज थोड़े से थोड़ा सा ज़्यादा की बात करेंगे। ये आप देख रहे हैं रेजिस्टेंस लग रहे हैं, ठीक है। तो रेजिस्टेंस की आज बात करेंगे। जब तक हमें कंपोनेंट की वैल्यू का ही नहीं पता होगा तो हम repairing को किस तरीके से कर पाएंगे। तो इसके लिए थोड़ा सा सीख लेते हैं। तो <clears throat> जो हमारे गुरुजन थे, जब हम पढ़ रहे थे उस समय का एक ये फॉर्मूला है, B B Roy Great Britain very good wife. इस तरीके से एक फॉर्मूला है जिस पे हम रेजिस्टेंस की जो है टेबल तैयार करते हैं। तो हम यहाँ से यहाँ तक लिख लेते हैं, ज़ीरो से नाइन तक एक नंबर लिख लेते हैं। उसके बाद ये जो हमारा जो ये फॉर्मूला है उसमें से पहला पहला अक्षर हम यहाँ पे लिखते जाते हैं। जैसे बी बी है तो बी यहाँ पे ज़ीरो के सामने बी लिख लिया, फिर ये बी है एक के सामने बी लिख लिया, फिर आर लिख लिया दो के सामने, फिर तीन के सामने ऑरेंज, और ये जो वाई है ये यहाँ पे। इस तरीके से ये सारे यहाँ तक हमने लिख लिए। अभी क्या है कि इनको पूरा लिख लेते हैं। तो ये है हमारा black, brown, red, orange, yellow, green, blue, violet और ग्रे, और ये हमारा वाइट। इस तरीके से ये है।
ठीक है, अब हम, मैं बिल्कुल आसान तरीका आपको बताता हूँ रेजिस्टेंस के color code निकालने का विद प्रैक्टिकल लाइव। ये आपने देख लिया होगा इस तरीके से, और ये टेबल इस तरीके से हमारी बन गई। बस अब हमें कुछ नहीं करना रेजिस्टेंस की color code निकालने के लिए, कुछ भी नहीं करना है, बहुत ही ईजी है। तो सबसे पहले मैं इसमें तो सभी जो हैं लगे हुए हैं, <coughs> थ्री के थ्री ही लगे हैं और हंड्रेड ओम ही लगे हैं, तो मैं इन्हीं पे बात करता हूँ। देखो जो हमारे ये आप देखिए, ये देखिए एक दो तीन और ये चौथा, ये होता है हमारा टॉलरेंस, यानी कि इनसे हमारी वैल्यू निकलेगी और इससे उसका टॉलरेंस का पता चलेगा कि वन परसेंट है, फाइव परसेंट है, टेन परसेंट है, क्या है। ये जो है हमारा, ये आप देख पा रहे होंगे गोल्डन है, तो गोल्डन है ये हमारा जो है फाइव परसेंट है, और अगर ये सिल्वर होता तो टेन परसेंट होता है, और वन अगर यहाँ पे ब्राउन है, चौथी पट्टी ब्राउन है तो वन परसेंट है। ठीक है, तो अब क्या करते हैं, अब हम निकालते हैं इसकी वैल्यू। देखो हमारे पास जो है ये है, लिख लेते हैं यहाँ पे, सबसे पहले नंबर पे है हमारा, और ये आपको मैं बता दूं, ये जो तीन पट्टी होंगी उससे जरा सा दूर होगी टॉलरेंस की, यानी कि दूरी बनी होगी। ये आप देखेंगे, ये आप देखेंगे इसमें और इसमें दूरी है, तो हमको शुरू इधर से करना है। ठीक है, इधर से शुरू करना है हमें। अब देखते हैं हमारा पहला जो है वो है ब्राउन, लिख लेते हैं ब्राउन, फिर है हमारा ब्लैक, फिर है हमारा ब्राउन। ठीक है, ये हमारे ये हमारे color code हमें मिले हैं। <coughs> अब इनकी वैल्यू क्या होगी, तो देखो जो हमारा ब्राउन है वो एक है, ठीक है, एक लिख लिया। ब्लैक पे हमारी जीरो है, तो ये हमने जीरो लिख ली। और फिर है हमारा ब्राउन, तो यहाँ पे तीसरी पट्टी, तीसरी पट्टी जो भी आती है उसी की उतनी ही हमें जीरो लगानी है। सबसे आसान तरीका है ये, सबसे आसान, इससे आसान कोई तरीका नहीं। <clears throat> ना टेन की पावर लगानी, ना माइनस करना, ना प्लस करना, बहुत ही आसान तरीका। यहाँ पे जो भी आपको तीसरी पट्टी दिखाई दे, जिस कलर की है उस कलर का जो भी यहाँ पे नंबर बैठ रहा है उतनी ही हमें जीरो ही लगा देनी है बस। तो ब्राउन है यहाँ पे, तो हमें एक जीरो लगा देनी है बस। ठीक है, तो ये बन गया हमारा हंड्रेड ओम, हंड्रेड ओम के हमारे ये रेजिस्टेंस बन गए। फिर उसके बाद देखते हैं हमारे ये वाले, ये आप देख रहे हैं, ऑरेंज ऑरेंज रेड है हमारा ये, तो लिख लेते हैं पहले ऑरेंज ऑरेंज रेड, ठीक है। अब इसके कलर कोड निकालते हैं। ऑरेंज है हमारा तीसरे नंबर पे, तीन लिख लेते हैं। फिर ऑरेंज है हमारा दूसरा, ये तीसरे नंबर पे ही है, ये लिख लेंगे। तीसरा है हमारा रेड, रेड है हमारा दो नंबर पे, तो मैंने बताया जितने नंबर पे उतनी जीरो लगा लेनी है, तो दो जीरो लगा दी, तो ये बन गया हमारा तैंतीस सौ ओम। ये ओम में भी ठीक है, लेकिन बड़ा हो रहा है तो इसको किलो ओम में कर लेंगे। किलो ओम के लिए आपको कुछ नहीं करना होता, हज़ार से भाग दे देना है। दो जीरो से दो जीरो चली गई, ये गया पॉइंट यहाँ आ गया, तो ये बन गया हमारा थ्री पॉइंट थ्री किलो ओम। इसको ऐसे भी कर सकते हैं थ्री के थ्री ओम, ठीक है। इस तरीके से हम रेजिस्टेंस की कलर कोड निकाल लेते हैं। अभी कोई और देखें, ये ये देखते हैं, ये जो है ये है हमारा, ये मैं पहले नंबर की बात कर रहा हूँ इसकी, इसी से ही सारे निकल जाएंगे। ये है हमारा ब्राउन रेड रेड, तो इसके लिए लिख लेते हैं ब्राउन रेड रेड, ठीक है। तो ब्राउन है हमारा एक नंबर पे, एक लिख लिया। फिर रेड है हमारा दो नंबर पे, तो हमने दो लिख लिया। फिर तीसरी पट्टी भी हमारी रेड है, तो हमें ले लेनी है दो जीरो। तीसरी जो पट्टी है वो मल्टीप्लायर है, ठीक है, यानी कि दो पट्टी हमें ऐसे के ऐसे लिख लेनी है जितने नंबर पे आ रही है, और तीसरी पट्टी जितने नंबर पे है उतनी जीरो ले लेनी है। तो यहाँ पे ले लेंगे हम ये दो जीरो, तो ये बारह सौ ओम है, ठीक है, ये बारह सौ ओम है। अब हम क्या करेंगे, ये फिर बड़ा हो रखा है, तो क्या करेंगे हम इसको हजार से भाग दे देंगे। दो जीरो से दो जीरो गई, ये यहाँ पॉइंट आ गया, तो ये बन गया वन पॉइंट टू किलो ओम। फिर इसको लिख देंगे वन के टू ओम। ठीक है, तो इसी तरीके से सभी रेजिस्टेंस की हम वैल्यू निकाल पाएंगे बहुत आसानी से। इससे आसान तरीका कोई नहीं होगा, ये सबसे आसान तरीका है रेजिस्टेंस की कलर कोड निकालने का। एक बार फिर से बता देता हूँ, ये हमारा फॉर्मूला है BB Roy Great Britain very good wife. ठीक है, फिर इसको हम यहाँ से इस तरीके से हम लिख लेते हैं। जीरो से शुरू करेंगे, zero one two three four five six seven eight nine लिख लिया। उसके बाद मैं ये उतना ही बता रहा हूँ जितना हमारा इन कार्ड में यूज होना है, इससे ज़्यादा का मैं उलझाने के लिए नहीं बता रहा, काफ़ी है इतना है। रेजिस्टेंस तो करीब फिफ्टी परसेंट से ज़्यादा electronics के अंदर है, बहुत कुछ है इसमें रेजिस्टेंस में। तो जिसने रेजिस्टेंस समझ लिया समझो electronics आधी समझ ली। तो इतना लिख लिया। उसके बाद हमारे पास कोई भी रेजिस्टेंस आए उसको जब हम सीख रहे हैं तो उसको इस तरीके से लिख लेंगे। लिख लेने के बाद शुरू की जो दो पट्टी हैं हम उसको उसके नंबर उतने लिख लेंगे। तीसरी पट्टी जो भी है देख लेंगे, अगर येलो है तो चार जीरो लगा देंगे, ऑरेंज है तीन जीरो लगा देंगे, ब्लू है छः जीरो लगा देंगे। तो इस तरीके से हम रेजिस्टेंस की वैल्यू निकाल पाएंगे बहुत ही आसानी से। इससे आसान तरीका कोई भी रेजिस्टेंस की वैल्यू निकालने का नहीं हो सकता। तो ये हो गया। और अभी ये तो हमने इस तरीके से निकाल लिया, ठीक है। और अगर हमारे पास मल्टीमीटर हो, मल्टीमीटर हो और जो हमने निकाले हैं उन्हीं की वैल्यू देखनी है तो कैसे देखेंगे, मैं एक दो की बता देता हूँ। देखो थोड़ा बहुत तो हमें आइडिया करना पड़ेगा, है ना, क्योंकि देखो मल्टीमीटर <coughs> की जो प्रोब है वो हमें लगानी है और जो ये रोटरी है ये भी हमें कहीं ना कहीं सिलेक्ट करनी होगी। तो थोड़ा बहुत तो देखो आइडिया हमें करना होगा कि ये क्या हो सकता है, ठीक है। उसके बाद चेक कर लेंगे। तो जैसे ये हंड्रेड ओम है तो हम कैसे देखेंगे कि ये हंड्रेड ओम ही है या नहीं, ठीक है। ये हमें थोड़ा सा हमने आइडिया कर लिया लेकिन कंफर्म नहीं हुआ कि कितना है, तो हम क्या करेंगे मल्टीमीटर ले लेंगे और क्या करेंगे इसको, इसको कर लेंगे हम यहाँ पे दो सौ पे कर लेंगे, दो सौ ओम पे कर लिया। अब हम क्या करेंगे इसको इस तरीके से लगाएंगे। ये आप देख रहे हैं रेंज में ही है, ये हंड्रेड ओम ही है, ठीक है।
ये कंफर्म हो गया। अब हमारे पास ये हमने इसके हिसाब से, मैं इसके हिसाब से बता रहा हूँ, ये हमारा रेजिस्टेंस जो ये वाला है, ये हमारा रेजिस्टेंस इस टेबल से थ्री के थ्री निकला है। तो देख लेते हैं अब थ्री के थ्री के लिए हमें क्या करना होगा। ये हमें थोड़ा बहुत तो देखो <coughs> रेंज में लाना होगा इसको। तो थ्री के थ्री बीस के से कम है, बीस के में आ जाएगा, तो बीस के पे हमने इसको कर लिया। अभी क्या करेंगे, अब हम इसको यहाँ पे लगा लेंगे। ये ये आप देख रहे हैं रेंज में है, तो ये थ्री के थ्री ही है। थोड़ा बहुत ऊपर नीचे हो सकता है क्योंकि ये कंपोनेंट लगे हुए हैं तो थोड़ा बहुत वेरिएशन, लेकिन ये है हमारा, ये निकल जाएगा कि हाँ ये हमारे इतने ही है। ये देखिए प्रॉपर नहीं लग पा रहा होगा, लेकिन ये हमारी वैल्यू निकल गई। उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।